सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और बेल बटन पे भी क्लिक करिए ताकि अगली वीडियो हमारी आपके पास सबसे पहले आए। अगर आप एस एस बी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको S S B O I R की कॉपी लेनी चाहिए ताकि आप अपने स्क्रीन इन होने के चांसेस बढ़ा सको और आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Welcome to Defence Direct Education. मेरा नाम करण अरोड़ा है और आज का हमारा टॉपिक है ten different badges earned by the Indian Para Commando. ये हम जानते हैं कि para commando हमारी कंट्री की फोर्स के सबसे एलीट और स्किल्ड सोल्जर्स हैं। इंडियन पैरा कमांडोज पूरी कंट्री में सबसे ब्रेव माने जाते हैं। मुकाबले में हाईली स्किल्ड और एडवर्सिटीज को टैकल करने के लिए भी बिल्कुल तैयार। हम सबको पता है कि सर्जिकल स्ट्राइक दो हज़ार सोलह का क्रेडिट भी इंडियन पैरा कमांडोज को जाता है। हर regiment के डिफरेंट बैजेस और इंसिग्निया होते हैं जो वो अपनी ड्रेस पे लगाते हैं। उसी तरह रेड डेविल और दी पैरा कमांडोज के पास भी वैरायटी ऑफ बैजेस होते हैं जो रिगरस ट्रेनिंग से अर्न किए होते हैं। ये बैजेस पहनने वाले आदमी के बारे में बताते हैं। इन बैजेस के डिफरेंट मीनिंग है जो आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं पैरा जंप विंग्स की। The para jump wings parachute का बेसिक कोर्स सक्सेसफुली कंप्लीट करने के बाद अर्न किया जाता है। ये कोर्स में बेसिकली एयरक्राफ्ट से जंप करना होता है हायर एल्टीट्यूड से, दिन के टाइम और रात के टाइम भी। Jump wings basically airborne brevet जिसमें व्हाइट ओपन पैराशूट होता है, साथ में लाइट ब्लू विंग्स होते हैं। अदर वेरिएंट्स भी है जो यूजुअली गोल्ड वायर्ड विंग्स होते हैं जो सेरेमनीज के टाइम पहने जाते हैं। पहले बैच ऊपर राइट स्लीव पे पहना जाता था, पर नाइनटीन सेवेंटी फाइव के बाद नेम टैग के ऊपर अपीयर होता है। अब बात करते हैं jump indictor wings की। ये बेसिकली ब्रास बैज है जिसमें पैराशूट के बॉटम में स्टार्स है। इसमें नंबर ऑफ स्टार्स इंडिकेट करते हैं number of successful jumps. One star, two star और थ्री स्टार डिनोट करते हैं ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी और हंड्रेड जंप्स रिस्पेक्टिवली। इसको लेफ्ट पॉकेट के नीचे पहना जाता है। नेक्स्ट है डाइविंग बैच। ये बैच डिपिक्ट करता है कि पर्सनल डाइवर है जो कंबैट लोड के साथ फुली गियर्ड है और स्पेशलाइज्ड अंडर वाटर ऑपरेशंस के लिए रेडी है। ये बताता है कि पर्सन ने अंडर वाटर ऑपरेशन में स्पेशलाइजेशन की है और इसमें person various under water explosives और वेपन्स में स्किल्ड होता है। इसको सर्विस मेडल्स और रिबन्स के ऊपर पहना जाता है। नेक्स्ट है balidaan badge. बैज के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो ये बताता है एक मैन की विलिंगनेस उसकी कंट्री की प्रोटेक्शन के लिए, चाहे उसकी जान क्यों ना खतरे में पड़ जाए। ये बैज को पैरा स्पेशल फोर्सेस पहनती है। इसको हंड्रेड में से फोर या फाइव वॉलंटियर्स ही अर्न कर पाते हैं। एक एक्सक्लूसिव एस एफ बैच डॉक्टर भी अर्न करते हैं जिन्होंने अपनी प्रोबेशन या सर्विस रिक्वायरमेंट कंप्लीट की है अपने पोस्टेड यूनिट में। ये फर्स्ट कंफर्म्ड किल के लिए भी अवार्ड किया जाता है। इसको राइट पॉकेट के नीचे पहना जाता है। अब बात करते हैं ए टी जी एम बैज की। ये बैज इंडिकेट करता है कि personnel anti tank guided missile course qualified है। बटालियन सपोर्ट वेपन कोर्स के टाइम टारगेट को सक्सेसफुली हिट करने पे इसको अर्न किया जाता है। ये दिखाता है कि पर्सन बेसिकली आर्म्ड व्हीकल्स को नॉकआउट करने के लिए ट्रेंड है। इसको नेम टैग के ऊपर पहना जाता है। नेक्स्ट है special force badge. इस बैज को पर्सनल जो पैरा स्पेशल फोर्सेस के पार्ट है वो ही अर्न कर सकते हैं। इसमें इम्पॉसिबल टास्क करने के लिए डेजिग्नेट किया जाता है और ये वो इम्पॉसिबल टास्क करते भी है। बैज बेसिकली सक्सेसफुल प्रोबेशन पे अर्न किया जाता है। बैज को ऊपर राइट और लेफ्ट स्लीव्स पे पहना जाता है। नेक्स्ट है कॉम्बैट फ्री फॉल। ये badge combat free fall course को कंप्लीट करने के बाद अर्न किया जाता है। इस कोर्स में इंक्लूड होती है पचास जंप्स तीस हज़ार फीट से, जिसमें हाई एल्टीट्यूड लो ओपनिंग और हाई एल्टीट्यूड हाई ओपनिंग दोनों होती है। नेक्स्ट है यूनाइटेड स्टेट्स पैराशूटिस्ट बैज। ये यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा एक ऑनर अवार्ड दिया जाता है। फोर्ट बेनिंग जॉर्जिया से बेसिक एयरबॉर्न कोर्स को कंप्लीट करने के बाद ये अर्न किया जाता है। इसको नेम टैग के नीचे पहना जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं U S military free fall parachute badge. इसको अर्न करने के लिए पर्सनल सारी ग्राउंड ट्रेनिंग के लिए क्वालिफाई होना चाहिए। उसका फ्री फॉल कोर्स कंप्लीट करना जरूरी है। ये बताता है कि person United States military free fall school से military free fall parachute course qualify कर चुका है। बैज मेडल्स और रिबन्स के ऊपर पहना जाता है। नेक्स्ट है coveted commando dagger badge. Infantry man जो घातक कोर्स में इंप्रेसिव परफॉर्मेंस दिखाते हैं उनको कमांडो डैगर अवार्ड दिया जाता है। पर्सनल अटेंड करता है commando training centre Belgaum Karnataka में। ये मैन स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग लेते हैं demolition, close quarter combat, navigation, rock climbing और हेलीबॉर्न असॉल्ट में। इसे राइट पॉकेट के नीचे पहना जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। और दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहूंगा, अगर आप डिफेंस एस्पिरेंट हैं तो आपको defence direct education का इंस्टाग्राम पेज जरूर फॉलो करना चाहिए, जहां पे आपको डेली बेसिस पे motivation, updates, news and exam notification मिलेगी। और मैं दिल से विश करता हूं कि आप सब फ्यूचर में ये सारे बैजेस अर्न कर सको। दोस्तों अगर आपके पास कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए और लिखिए, हम पूरी कोशिश करेंगे उसको क्लियर करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक पे क्लिक करिए और अपने दोस्तों से शेयर करिए ताकि सबके पास इसकी नॉलेज पहुंच सके। Thank you so much.